हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल इंडियन ट्रैक्टर लवर में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Swaraj आठ सौ पचपन एफ़ ई जो कि फोर स्टार है, वो कितना डीजल लेता है, किस किस इम्प्लीमेंट में कितना डीजल लेता है। लोग वैसे बहुत डराते हैं, बोलते हैं कि ये बहुत डीजल लेता है, ऐसा ऐसा करके लोगों को पहले ही डरा देते हैं, लेकिन मैं आपको जो जितना डीजल लेता है वो बताऊँगा। तो दोस्तों, जैसे मान लीजिए अभी गर्मी में अगर आप जुताई की बात करते हैं, मान लीजिए अगर आप कल्टीवेटर चलाते हैं तो दोस्तों ये तीन ढाई तीन लीटर ही खाएगा, तीन पौने तीन लीटर एक घंटे में खाएगा, इससे ज़्यादा नहीं खाएगा। और बिल्कुल लोड के हिसाब से खाता है। जैसे मान लीजिए तीन तीन लीटर से स्टार्ट होता है तो छः साढ़े छः लीटर तक डीजल ले लेता है एक घंटे में। अब ये डिपेंड करता है लोड पे। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत बढ़िया है, कोई इतना ज़्यादा डीजल नहीं लेता है ट्रैक्टर, क्योंकि लोग तो खाली डराते हैं, क्योंकि आप अगर लोड उस पर दोगे तो उस हिसाब से ही खाता है। ट्राली में अगर देखो तो बहुत कम डीजल लेता है। प्लो पे अगर तुम चलाओगे तो तीन पौने तीन लीटर, ढाई पौने तीन लीटर में ही चलेगा एक घंटे में। रोटावेटर पे अगर लेते हैं तो सूखी मिट्टी जैसे अभी गर्मी में अगर करना है तो उसमें कम डीजल लेगा है, तीन साढ़े तीन चार लीटर, साढ़े साढ़े तीन चार लीटर में चल जाएगा। लेकिन जैसे बरसात के बाद हम सोयाबीन काटने के बाद जब रोटावेटर करते हैं तो उसमें लगभग ये पाँच लीटर तक डीजल ले लेता है। और मैं ये बता दूं, मेरे पास ये देखिए, ये सात फीट का रोटावेटर है मासियों का, तो ये इसको भी चलाता है तो इसमें पाँच लीटर डीजल लेता है। और मिट्टी काली है हमारे इधर, जो कि बहुत हार्ड मिट्टी है। उसके बाद भी अच्छा है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा ट्रैक्टर है। क्योंकि जैसे मान लीजिए अगर हमें खाली घर की अगर खेती करनी है तो आप भले साठ एच पी का ट्रैक्टर ले लो, पैंसठ एच पी का ट्रैक्टर ले लो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि अगर वो डीजल लेगा तो काम जल्दी कर देगा। अगर वही अगर हम भाड़े पे अगर ट्रैक्टर चलाते किराए से, तो उस पर क्या होता है कि जैसे हम बड़े ट्रैक्टर को कर लेते हैं, जैसे बीघे से चलता है तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं, अगर घंटे से चलता हो तो उसमें क्या होगा कि वो डीजल भी ज़्यादा ले लेगा और साथ में काम भी जल्दी कर देगा, तो जिससे हमारा नुकसान है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक शेयर कर देना। आगे हम और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाने वाले हैं।